Hello friends, so again welcome, uh, welcome to the next lecture of C programming language. Last lecture हम लोगों का जो था वो था एक इंट्रोडक्टरी पार्ट, जहां पर हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और बहुत इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चंस पे डिस्कस किया था, और वो था वाई सी। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले याद दिला दूं, हाँ बिल्कुल शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को, ठीक है, ताकि चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और आप तक भी हमारी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन आए, क्योंकि मुझे पता है आप लोगों को लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, तो लाइक करें, सब्सक्राइब, बेल आइकॉन पे क्लिक कर दें और फिर आगे बढ़ें। ठीक, तो लास्ट लेक्चर जो हमारा था वो था वाई सी, है ना, सी क्यों, ये हमने लास्ट टाइम बात की थी। और ये भी सुनिए, एक से दो लेक्चर, तीन लेक्चर अभी हमारे बिल्कुल इंट्रोडक्शन के रहेंगे। यहां पर हम बहुत उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को बात करने वाले हैं जो एज अ बिगिनर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने ऐसे कई छोटे-छोटे पॉइंट डिस्कस करे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ही डिस्कस किया है कि जब भी आप एज अ बिगिनर अपना रिज्यूम प्रिपेयर करेंगे तो आप सबसे पहले लैंग्वेज नोन में लिखेंगे सी, और अगर आप सी लिखेंगे तो इंटरव्यूअर का हक बनता है सबसे पहला क्वेश्चन पूछने का कि सी क्यों, आपने सी क्यों पढ़ी है। ठीक है, तो लास्ट लेक्चर हमारा इसी कॉन्सेप्ट को लेके था, लेकिन उसी को आगे अगर हम कंटिन्यू करें तो हमने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पे बात की थी, सिस्टम सॉफ्टवेयर पे हमारा डिस्कशन था, ओके। लेकिन अब आप देखो क्या था, जब हमने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात की थी तो मैंने आपको बताया था एप्लीकेशन मतलब वो सॉफ्टवेयर जो किसी स्पेसिफिक यूजर की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर रहे हैं और इन सॉफ्टवेयर को आपको अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करना है इनको यूज करने के लिए, है ना। इसीलिए ये डेस्कटॉप एप्लीकेशन भी कहलाते हैं, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी कहलाते हैं, राइट। लेकिन अब अगर हम इसके आगे की बात करें तो आप देखो क्या हुआ, जब ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर डेवलप हुए उसके ठीक बाद एक ऐसे ऐसे रिक्वायरमेंट आई कि अब जो सॉफ्टवेयर है वो किसी स्पेसिफिक यूजर की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये सॉफ्टवेयर एक ही सॉफ्टवेयर मल्टीपल यूजर की रिक्वायरमेंट है, है ना। मल्टीपल यूजर है जिनको ये सॉफ्टवेयर चाहिए, मल्टीपल यूजर की रिक्वायरमेंट है सिंगल सॉफ्टवेयर। तो अगर वो एप्लीकेशन होगा तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के लिए प्रॉब्लम क्या है कि इनको आपको अगर क्लाइंट को यूज करने के लिए देना है तो इनको क्लाइंट के डेस्कटॉप पे जाके, मशीन पे जाके इंस्टॉल करना पड़ेगा, क्योंकि यही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था, ठीक। लेकिन जब हम ऐसे सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं जो एक सॉफ्टवेयर है लेकिन रिक्वायरमेंट मल्टीपल यूजर की है, सॉफ्टवेयर सिंगल है लेकिन वो मल्टीपल यूजर की रिक्वायरमेंट है, तो अब ये सोचा गया कि यार <clears throat> ये पॉसिबल कैसे होगा, कैसे हम एक ही सॉफ्टवेयर को मल्टीपल यूजर तक पहुंचाएंगे। <clears throat> तो इस कॉन्सेप्ट के लिए सबसे पहले एक आर्किटेक्चर के बारे में सोचा गया। ये सोचा गया कि क्यों ना एक ऐसा आर्किटेक्चर बनाया जाए जिससे ये टास्क पॉसिबल हो। समझ में आ रहा है ना आपको? ओके, तो अब वो जो आर्किटेक्चर है वो आर्किटेक्चर क्या था? वो आर्किटेक्चर ये था कि एक मशीन जिसको हम बोलेंगे सर्वर जहाँ पर हम उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे जो आपको मल्टीपल क्लाइंट तक पहुंचाना है, और जिसको ये सॉफ्टवेयर चाहिए उस क्लाइंट की मशीन को हम ये बोलेंगे कि आप इस सर्वर से कनेक्ट कर दो, है ना। ये क्लाइंट वन हो सकते हैं, टू हो सकते हैं, थ्री हो सकते हैं, मतलब देयर आर मल्टीपल क्लाइंट, ठीक है। ये मल्टीपल क्लाइंट को हम बोलेंगे कि आप अपने कंप्यूटर को इस सर्वर से कनेक्ट कर दो अगर आपको वो सॉफ्टवेयर चाहिए तो। तो ये जो कॉन्सेप्ट आया जहाँ पर हम क्लाइंट, क्लाइंट मतलब क्लाइंट की मशीन मतलब कंप्यूटर्स, राइट, है दोनों कंप्यूटर, आप समझना सर्वर भी क्या होता है, सर्वर भी कंप्यूटर ही होता है और क्लाइंट के पास भी कंप्यूटर ही है, राइट। लेकिन इस के बारे में सोचा गया कि क्यों ना इन दोनों को आपस में कनेक्ट किया जाए, राइट। और एक ऐसा आर्किटेक्चर डिजाइन किया गया जहाँ पे एक सॉफ्टवेयर को एक सर्वर पे रखा और उसको मल्टीपल क्लाइंट से कनेक्ट करके इन क्लाइंट तक ये सॉफ्टवेयर पहुँचाने की बात की गई। तो इस आर्किटेक्चर को क्या बोला गया, इसको बोला गया client server architecture. This is basically called client server architecture. अब इस क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर को दो फॉर्म में डिजाइन किया गया। सबसे पहले लिमिटेड एरिया में कि 10 20 25 मशीन आपस में कनेक्ट करी और सोचा गया इस आर्किटेक्चर को यूज किया जाए, राइट। तो इसको बोला गया था लोकल एरिया नेटवर्क। यहां पर लिमिटेड सिस्टम आपस में कनेक्ट किए गए और क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर को इंप्लीमेंट किया गया, ये लोकल एरिया नेटवर्क कहलाया। लेकिन जब यही आर्किटेक्चर बड़े लेवल पे चला, वाइड एरिया पे चला, ठीक है, तो इसको क्या बोला गया, वैन, वाइड एरिया नेटवर्क। और जब ये वाइड एरिया नेटवर्क आया तो इसी टेक्नोलॉजी का नाम दिया गया इंटरनेट। ये इंटरनेट मार्केट में आया क्योंकि लैन को आपको पता ना इंट्रानेट बोलते हैं और वैन को इंटरनेट बोलते हैं। अच्छा, आप में से किसी को इतनी जल्दी तो नहीं है ना सी में प्रोग्रामिंग करने की, क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंटरव्यू के लिए है। सी के पहले आपके पास हर क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए, है ना। बिगिनर हैं अपन अभी, और बिगिनर हैं तो हमें सारा नॉलेज लेके IT field में आना है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि आप थोड़ा सा पेशेंसली इसको सुनना, क्योंकि कई बार होता है सर हम तो सी पढ़ रहे हैं, आप ये कहाँ इंटरनेट की बात कर रहे हैं। बेटा जब चीज़ें रिलेट होंगी ना तो सब एक साथ रिलेट होंगे, इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि थोड़ा सा पेशेंसली चीज़ों को समझें आप, ओके। तो ये लैन आया, वैन आया, इंट्रानेट आया, इंटरनेट आया, और जब ये आए तो बॉस अब ये पॉसिबल हुआ कि आप एक सिस्टम पे सॉफ्टवेयर रख के उसको मल्टीपल क्लाइंट तक पहुंचा सकते हैं। और जब ये पॉसिबल हुआ तो इसी को बोला गया वेब एप्लीकेशन। मतलब अब ऐसे सॉफ्टवेयर बनाना थे जिनकी रिक्वायरमेंट इंटरनेट हो, ऐसे सॉफ्टवेयर जो इंटरनेट पे चलें। तो इंटरनेट पे चलने वाले सॉफ्टवेयर को क्या बोला जाता है? अरे वेबसाइट्स। और वेबसाइट किस कैटेगरी का सॉफ्टवेयर है? Website is a type of web application. Website जो है वो वेब एप्लीकेशंस होती हैं।
बात समझ में आ रही है? तो अब यहाँ से शुरू हुआ वेबसाइट डेवलपमेंट का टास्क, वेब एप्लीकेशन का टास्क। और जब ये शुरू हुआ तो बॉस हर मैक्सिमम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर धीरे धीरे किसमें कन्वर्ट होने लगे? वेब एप्लीकेशन में। होटल वाले के पास, है ना, लास्ट लेक्चर में हमारे पास होटल वाले के पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर था, लेकिन आज होटल वाले ने सोचा कि क्यों ना एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को वेब एप्लीकेशन में कन्वर्ट कर दें, ताकि लोगों को रूम बुक करने के लिए होटल में ना आना पड़े। आज आप देखो मैक्सिमम चीजें एप्लीकेशन से धीरे धीरे वेब एप्लीकेशन में कन्वर्ट हो रही हैं। आप पूछना कभी अपने पापा से, दादाजी से, नाना जी से, राइट, कि आपको रूम बुक करने के लिए होटल जाना पड़ता था, आपको बैंक में जाके बैंक से पैसे निकाल के लाना पड़ते थे, ठीक है, लेकिन आज वही सॉफ्टवेयर वेब एप्लीकेशन में कन्वर्ट हो गए। बात समझ में आ रही है, राइट? तो अब आप सोचिए, आज मुझे बैंक जाने की जरूरत ही नहीं है, आज मैं इंटरनेट के थ्रू अपना पूरा ट्रांजैक्शन कर सकता हूँ, एटीएम्स आर अवेलेबल, क्योंकि धीरे धीरे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वेब एप्लीकेशन में कन्वर्ट होना शुरू हो गए। और जब ये कन्वर्ट होना शुरू हुए तो अब रिक्वायरमेंट आई कि यहाँ पे मुझे अब उन टेक्नोलॉजीज को सीखना है जिसको यूज करके मैं वेब एप्लीकेशन को डिजाइन कर सकूँ। तो इसका पूरा पार्ट आपको हमारे वेब डेवलपमेंट वाली सीरीज में मिलेगा। वेब डेवलपमेंट वाले, अगर आपको वेब डेवलपर या वेब डेवलपमेंट पे फोकस करना है तो very soon we are launching the web development lectures also, right. अभी यहां पर हम केवल एक इंट्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, ओके। तो वेब एप्लीकेशन के लिए आपको क्या सीखना है? You should go for H T M L, C S S, ठीक, जावा, पी एच पी है, पाइथन है, यहां भी डॉट नेट है, ठीक। There are multiple technologies, H T M L है, सी एस एस है, जावा स्क्रिप्ट है, नोड जेएस है, एंगुलर जेएस है, there are technologies, multiple technologies. लेकिन ये जो टेक्नोलॉजीज हैं ये आज मार्केट में किस लिए है? वेब एप्लीकेशन के लिए। आई बात समझ में? ठीक है। अब जब ये वेब एप्लीकेशन का मार्केट चल रहा था, मैंने ये टेक्नोलॉजी सीखे and I will become a web developer. तो अगर आप समझ रहे हो ना, आप पिछले और अभी लेक्चर को कंटिन्यू में अगर सुन रहे हैं तो आप समझो, आप यदि आप सी सी प्लस प्लस सीख रहे हैं, है ना, जो हमने पढ़ा था कि वाई सी, हमारा लेक्चर एक्चुअली यहीं से शुरू हुआ था, वाई सी। तो यदि आप सी और सी प्लस प्लस या वी सी प्लस प्लस या V C plus plus dot net को सीखते हैं, then आप फ्यूचर में सिस्टम सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है तो आप ये लैंग्वेज सीख रहे हैं। यदि आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बनना चाह रहे हैं तो हमने क्या बात की थी, V B, V B dot net, C sharp dot net, ठीक है। यदि ये टेक्नोलॉजी डी टू के, यदि आप ये टेक्नोलॉजी सीखते हैं then you will become an application software engineer. और डेटाबेस तो सब में कॉमन है, डेटाबेस आपको एप्लीकेशन में भी लगेगा, डेटाबेस आपको वेब एप्लीकेशन में भी लगेगा, यहाँ भी फ्रंट एंड बैक एंड की बात होगी, लेकिन अब वो बहुत डिटेल में चले जाएंगे, हमारा फोकस अभी सी ज़्यादा है, ठीक। लेकिन मैं इंट्रोडक्शन आपको सब दे रहा हूं ताकि इस पूरे लेक्चर को देख के आपको समझ में आ जाए इतनी टेक्नोलॉजीज, क्योंकि एज अ बिगिनर बच्चा बड़ा कंफ्यूज होता है कि सर क्या है, इतनी टेक्नोलॉजीज मार्केट में क्यों है। तो आज के लेक्चर के बाद आपको बिल्कुल क्लियर विजन समझ में आ जाएगा कि अगर आपने पिछला लेक्चर और अभी को देखा है तो क्लियर विजन आपके दिमाग में होगा कि क्यों इतनी टेक्नोलॉजीज मार्केट में और अभी तो बची है। अब ये जो वेब एप्लीकेशन है, इसके बाद मार्केट ने फिर एक चेंज लिया, और ये चेंज कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है अभी, हार्डली पंद्रह साल, फिफ्टीन ईयर बैक एक डिवाइस मार्केट में आई, और इस डिवाइस के मार्केट में आने के बाद मार्केट बॉस जो चेंज हुआ है, ट्रिमेंडस ट्रिमेंडस चेंज आया आईटी वर्ल्ड में, इंडस्ट्री में, राइट। और ये डिवाइस एक ऐसी डिवाइस है कि बॉस लोग भले ही स्मार्ट हुए ना हुए, ये डिवाइस स्मार्ट हो गई। आई होप आप में से मैक्सिमम लोग समझ गए होंगे मैं किस डिवाइस की बात कर रहा हूं, ठीक है। ये वो डिवाइस है जो यंगस्टर में आज, खासकर यंगस्टर, हालांकि सभी में है लेकिन यंगस्टर्स पे ज़्यादा बात करता हूं मैं, ये डिवाइस ने ये इंपैक्ट छोड़ा है कि यदि आपको इस डिवाइस से थोड़ी देर के लिए दूर कर दिया जाए तो ऐसा लगेगा जैसे शरीर में से आत्मा को अलग कर दिया है। I hope you understand I am talking about which device? Yes, mobile. ये मोबाइल मार्केट में आया, और जब मोबाइल मार्केट में आया तो बॉस क्या चेंज आया है, क्या रिवोल्यूशन आया है, वो आप और हम सब उसके गवाह हैं। आप तो क्या, मैं तो पता है मुझे कि क्या चेंज मार्केट में आया है पिछले पंद्रह साल से। अब हर सॉफ्टवेयर जिसको यूज़र पहले वेब एप्लीकेशन के फॉर्म में यूज़ कर रहा था, अब उसको सारे सॉफ्टवेयर कहाँ चाहिए? मोबाइल पे। और अगर ये सॉफ्टवेयर इसको मोबाइल पे चाहिए, मतलब फिर टेक्नोलॉजी चेंज होगी। अगेन टेक्नोलॉजी ने चेंज लिया। अब ये जो टेक्नोलॉजी ने चेंज लिया, ठीक है, ये क्या चेंज लिया कि अब यूजर ये चाह रहा है कि he want to become a device application developer. User को अब डिवाइस एप्लीकेशन डेवलपर बनना है, यूजर को अब मोबाइल डेवलपर बनना है। और अगर यूजर को मोबाइल डेवलपर बनना है, ठीक है, ये मोबाइल डेवलपर अगर वो बनना चाह रहा है, मतलब ये किस सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं हम? डिवाइस एप्लीकेशन की, ठीक है। तो यदि डिवाइस एप्लीकेशन या मोबाइल डेवलपर बनना है तो फिर क्वेश्चन आता है सर आप कौन सी लैंग्वेज सीखी जाए? देखा, टेक्नोलॉजीज एंडलेस है, सीखते जाओ। मैं हमेशा ये बोलता हूं कि आईटी वर्ल्ड मतलब डॉक्टर, वकील और आईटी प्रोफेशनल, ये ऐसे लोग हैं जिनको लाइफ टाइम पढ़ना है। डॉक्टर को भी लाइफ टाइम पढ़ना है। नई नई बीमारियां आ रही है, नई नई बीमारियों की नई नई वैक्सीन आ रही है। अभी किसने सोचा था कोविड जैसी सिचुएशन आएगी, लेकिन आई, फिर उसकी वैक्सीन भी आई और आज देखो दुनिया फिर से बढ़िया चल रही है। ओके, जो लॉ प्रोफेशनल्स होते हैं, वकील, उनको भी भाई साहब को दिन भर पढ़ना है, बहन जी भाई साहब जो भी है, राइट, नए नए क्राइम हो रहे हैं, नए तरीके से हो रहे हैं, आप सब पढ़ो कि इसमें क्या लॉ लगेगा, राइट। और वैसे ही आईटी प्रोफेशनल, इनको भी बेचारों को पढ़ना है। ये पढ़ी टेक्नोलॉजी तो अगली टेक्नोलॉजी आ गई, अगली पढ़ी तो अगली टेक्नोलॉजी आ गई, क्योंकि अपग्रेडेशन करना पड़ेगा। ओके, चलिए तो वापस आते हैं। ये मोबाइल एप्लीकेशन, अगर आपको लगता है कि you want to become a mobile developer, अगर आपको मोबाइल डेवलपर बनना है तो यहां पर आपको सीखना पड़ेगा। शुरुआत यहां से होती है जावा। अगेन जावा, क्योंकि जावा क्यों? बिकॉज एंड्रॉइड वो एरिया है जहां पर मोबाइल एप्लीकेशन में डेवलपमेंट होता है, राइट। एंड एंड्रॉइड टेक्नोलॉजी जो है, Android is based on Java. Android जो है वो जावा बेस्ड टेक्नोलॉजी है। यदि आपको लगता है आपको आईओएस डेवलपर बनना है तो फॉर एन आईओएस डेवलपर आपको जो लैंग्वेज सीखनी है वो है स्विफ्ट। स्विफ्ट ये कार का नाम नहीं है, टेक्नोलॉजी का नाम है, लैंग्वेज है। तो जावा में एंड्रॉइड, नॉट जावा, तो खैर जावा भी आपने बोला था सर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में भी यूज में आती है, तो ये मल्टीपल लैंग्वेज है, मतलब एक लैंग्वेज है जो मल्टीपल यूजर के लिए मल्टीपल तरीके से यूज में आती है। वो जब जावा पढ़ेंगे अपन तब देखेंगे, राइट। तो जावा, स्विफ्ट, ये वो टेक्नोलॉजीज हैं जिनको यूज करके you will become a mobile developer. आप फ्यूचर में मोबाइल डेवलपर बन सकते हैं, you will design and device application. तो समझ में आया, सिस्टम सॉफ्टवेयर, सिस्टम से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन से वेब एप्लीकेशन और वेब एप्लीकेशन से मोबाइल एप्लीकेशन। ये सॉफ्टवेयर कैसे चेंज हो रहा है देखो आप, मतलब कैसे धीरे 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 चीजें बदल रही हैं। और अब इसके आगे की जो चीजें हैं कि अभी तक तो ह्यूमन सोच रहा था, अभी तक तो हम सोच रहे थे, अब ऐसी मशीन बन रही है। अभी तक तो हम अपने आप को इंटेलिजेंट बोल रहे थे, ठीक है। अब आप देखो कैसे चीजें, पहले बोलते थे ये स्मार्ट है, अब हम बोलते हैं मोबाइल स्मार्ट है, है ना। चीजें कैसे डिपेंडेंसी आ रही है, स्मार्ट मोबाइल। हम बोलते थे अभी तक यार ये कितना इंटेलिजेंट बच्चा है, अब हम बोलते हैं कितना इंटेलिजेंट रोबोट है, राइट। मतलब चीजें फिर चेंज हो रही हैं। अब आप इंसान को इंटेलिजेंट बोलने के बजाय इंसान के दिमाग जैसी ऐसे डिवाइसेस बन रही हैं जो थिंक लाइक अ ह्यूमन, जो ह्यूमन की तरह सोच रही है और ह्यूमन से ज्यादा बेटर तरीके से सोच रही हैं। And that area comes in the market called AI application. Artificial, नाम से ही समझ में आ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ओरिजिनल इंटेलिजेंसी नहीं है लेकिन इंटेलिजेंसी है। अब वो डिवाइस बन रही है, ठीक है, जो एआई बेस्ड टेक्नोलॉजीज पर काम कर रही है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, ऐसे ऐसे एल्गोरिथम्स आ गए, मशीन लर्निंग कॉन्सेप्ट। आप आज अगर मान लो गूगल पे जाके सर्च करते हैं टेल मी द या suggest me laptop with the range fifty thousand to one lakh rupees, right, वो गूगल तो सजेस्ट करेगा, लेकिन थोड़ी देर के बाद अगर आप कोई और वेबसाइट भी ओपन करोगे तो वहां पर आपको लैपटॉप के ऐड मिलना शुरू हो जाएंगे। That is what intelligent software है ना। उसको कैसे पता चल रहा है कि मैं थोड़ी देर पहले या मैं लैपटॉप खरीदने के बारे में सोच रहा हूं, right. So that is what A I M L application. पढ़ेंगे अपन, इनको भी आगे हम पढ़ेंगे, लेकिन टाइम है अभी। आज के लेक्चर में, मतलब पिछले लेक्चर और आज के लेक्चर में मेरा केवल एक मोटो है, आपको टेक्नोलॉजी से अवेयर करना। वाई सी तो हमारा मोटो था, लेकिन टेक्नोलॉजी से अवेयर करना कि आज क्या चल रहा है मार्केट में। तो this is what A I application. हम एक समय सुनते थे, देखो आप कैसे इंटरनेट ने चेंज लिया, इंटरनेट ने भी कैसे चेंज लिया। जब इंटरनेट आया तो इंटरनेट ने क्या किया, कंप्यूटर लैपटॉप को चलाया, आज भी चला रहा है नो डाउट, कंप्यूटर को चलाया, लैपटॉप को चलाया। हम इंटरनेट कंप्यूटर पे यूज़ करते थे, लैपटॉप पे यूज़ करते थे, ईमेल करने के लिए, ईमेल रिसीव करने के लिए, गूगल के लिए, आज भी करते हैं। लेकिन फिर इंटरनेट ने बोला नहीं, मैं केवल लैपटॉप के लिए नहीं हूँ, इंटरनेट मोबाइल पे आ गया।
मैं आपको बोल रहा हूं ना, अपने मोबाइल का नेट कनेक्शन, वाईफाई कनेक्शन, मतलब अल्टीमेटली अपने मोबाइल को इंटरनेट से पांच घंटे के लिए दूर रखो, आपको लगेगा क्या डिवाइस, क्या बोझा लेके हाथ में चल रहा हूं, क्योंकि वो इंटरनेट, आप वो मोबाइल बिना इंटरनेट के आज कुछ भी नहीं है। Because most of the things of your mobile depend on internet. ये इंटरनेट मोबाइल पे आया, इंटरनेट ने कंप्यूटर को चलाया, लैपटॉप को चलाया, इंटरनेट मोबाइल को चला रहा है, और अब ये बोल रहे हैं इंटरनेट चीज़ों को चलाएगा, चला रहा है। It is possible with an internet कि बॉस मैं यहां पे बैठ के एक बटन दबाऊंगा और मेरे घर का एसी चालू हो जाएगा। That thing, घर की चीज़ों को, ठीक है, कार को, मतलब चीज़ों को अब इंटरनेट चला रहा है। और चीज़ें इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसी को इंग्लिश में थिंक बोलते हैं। और ये टेक्नोलॉजी आई IoT, internet of things. Now you can operate the things using internet. तो कहां जा रहा है वर्ल्ड, समझ में आ रहा है? शुरुआत हुई है एप्लीकेशन सिस्टम का, तो बिल्कुल कॉन्सेप्ट ही अलग है। सिस्टम सॉफ्टवेयर तो ये है बॉस, ये तो ये बोल रहे हैं हमारा तो काम सिस्टम के लिए है, हम तो कभी मार्केट से जा ही नहीं सकते, हम तो रहेंगे, ठीक है। और यही कारण है कि आप समझो जिस टेक्नोलॉजीज को भी हम पढ़ने जा रहे हैं, जिस लैंग्वेज को भी आप पढ़ने जा रहे हैं, वो लैंग्वेज 1970, अभी मैं हिस्ट्री में पढ़ाऊंगा, 1972 में आई थी और 1972 से लेके आज तक इस लैंग्वेज को एज it is use किया जा रहा है। इसका मतलब है कि सिस्टम सॉफ्टवेयर कभी नहीं जा सकते। और हमने जो पढ़ा था कि C is used for designing a system software, और ये कभी नहीं जाएगी। आज आप सोचो ना, 2023 में भी हम सी पढ़ रहे हैं, 1972 में लैंग्वेज आई थी, कितनी आई कितनी चली गई, लेकिन सी आज भी सी है, ये कभी नहीं जा सकती मार्केट से, क्योंकि अगर ये गई तो वो सिस्टम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट रुक जाएगा, कंप्यूटर ही बनना बंद हो जाएंगे, क्योंकि this is a language C, C plus plus which is basically responsible to design a system software. ये तो चलते रहेंगे, ये टेक्नोलॉजीज तो बदलेंगी। एप्लीकेशन के बाद वेब एप्लीकेशन आया, वेब एप्लीकेशन के बाद डिवाइस एप्लीकेशन आया, एआई आया, आईओटी आया, चैट जीपीटी आया, अरे सब आए, लेकिन ये आज भी सिस्टम सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर ही है। बात समझ में आई? तो ये हमारा जो आज का लेक्चर था, ये था ओवरऑल सिनारियो ऑफ टेक्नोलॉजी कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है, वेब एप्लीकेशन क्या है, मोबाइल एप्लीकेशन क्या है, डिवाइस एप्लीकेशन क्या है, एआई क्या है, आईओटी क्या है। अब क्वेश्चन आता है सर अगर मुझे एआई आईओटी में जाना है, यदि आपको लगता है you want to become an AI and IoT developer, then most suitable technology is Python. अब यहां पर यह भी एक क्वेश्चन है कि सर आप कैसे बोल रहे हो पाइथन इसके लिए सुटेबल है या जावा इसके लिए सुटेबल है, तो एक लेक्चर अपन इस पे भी बात करेंगे, क्योंकि ये एपीआई की बातें हैं, लाइब्रेरीज की बातें कि एक अगर मैं डेवलपर हूं, आपके लिए भी थोड़ा सा चैलेंज इसलिए क्योंकि अभी आप बिल्कुल बिगिनर लेवल पे बात कर रहे हैं, है ना, अपन अभी बिल्कुल बिगिनिंग लेवल पे बात कर रहे हैं, लेकिन मैंने आपको सिनारियो सारा समझा दिया।
लेकिन अगर आप ये बोलेंगे सर जावा क्यों या पाइथन क्यों, तो फिर ये थोड़ा सा टेक्निकल आ जाएगा कि फिर हम एपीआई के बारे में बात करेंगे कि जावा के लाइब्रेरीज किस तरीके के सॉफ्टवेयर को सपोर्ट करती है मैक्सिमम, या पाइथन के लाइब्रेरीज एपीआई किसको सपोर्ट करती है। तो चलिए वो अपना आगे का पार्ट रहेगा। तो ये I hope you guys can understand कि सी क्यों पढ़ना है, है ना। ये सारा लेक्चर था सी क्यों, और इसके बाद आपको राइट, तो इसके बाद आपको बिल्कुल ये चीज़ क्लियर है कि वो सी क्यों पढ़ना है, और अगर क्लियर है तो बिल्कुल सही लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, चैनल को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाना है, क्योंकि हमें मैक्सिमम लोगों तक इसके बेनिफिट्स को पहुंचने के लिए ये शुरुआत हमने की है, ठीक है। तो और इसके अलावा आपको इसके कंटेंट भी हमारी वेबसाइट्स पे मिलेंगे। तो आप ठीक है, वीडियो तो आप समझिए, लेकिन आपके लिए रिटर्न कंटेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो भी टेक्नोलॉजीज आप DataFlair पे समझ रहे हैं, है ना, DataFlair उनके सारे कंटेंट भी आपके लिए लेके आएगा। मतलब there are lot of contents are available in our website जो हमारे थ्रू लिखे हुए हैं, ठीक। और अगर आपको कोई डाउट है, अगर आपको लगता है कि आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, तो you are free to ask the question any time, है ना। हम लोग क्विक रिस्पॉन्स पे बात करते हैं, आप अपना क्वेश्चंस पूछिए, ठीक, और हम उस क्वेश्चंस को आंसर देने के लिए रेडी है, लेकिन क्वेश्चन पूछिए, ठीक है। अभी तो हम शुरुआत में हैं, लेकिन क्वेश्चंस जरूर पूछिए। समझ में आई बात? तो I hope you guys can understand this technology, I hope you guys can understand this concept कि क्यों सी, है ना। लेकिन अब हमारा जो अगला लेक्चर होगा, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ ना, मैंने आपको पहले भी बोला है कि आप तो इस फॉर्मूले पे चलेंगे हम हर टेक्नोलॉजी में, W W H, why, what and how. तो अभी हमारा जो पिछला दो लेक्चर थे वो क्या थे, why C, why not Java, why not Python, why not dot net, why not VB, पूरा वर्ल्ड समझ लिया ना, उसमें सी क्यों, ये हमने पढ़ लिया। अब हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा व्हाट इज सी, कि सी क्या है। Clear? So I hope you guys can understand this. तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में सी क्या है इसको समझने के लिए, और फिर finally how to learn it, इसको कैसे सीखा जाएगा। तो ये हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। Thank you, share, like, subscribe बिल्कुल करना है। क्वेश्चंस पूछो, कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस को डालिए, we are ready to answer your question, right. Thank you.